दक्षिण भारत से क्यों डरती है BJP? सिर्फ उत्तर भारत से नहीं चलेगा काम। लोकसभा से पहले BJP के लिए बड़ी चुनौती। शिवराज सिंह दिला पाएँगे दक्षिण भारत में जीत। उत्तर भारत में BJP का जलवा, लेकिन दक्षिण में क्या होगा? आखिर दक्षिण में BJP का सफर कैसे तय होगा? क्योंकि लोकसभा चुनाव से पहले जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में BJP को तमाम एक से एक झटके लगते रहे और एक भी राज्य ऐसा नहीं है जहां पे BJP की सरकार है। तो ये बड़ा सवाल है कि लोकसभा चुनाव में जो BJP का सफर है आखिर वो कौन तय करेगा। नमस्कार, आप देख रही हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। आज बात करेंगे कि कैसे दक्षिण भारत BJP के लिए आज भी जो है एक चुनौती बना हुआ है। भले ही BJP का उत्तर भारत पर बिल्कुल कब्जा है, लेकिन फिर भी बिना दक्षिण भारत के उस ताज पर पहुंचना, उस प्रधानमंत्री की गद्दी पर पहुंचना कहीं ना कहीं एक मुश्किल भरा सफर होगा। इन तमाम मुद्दों पर हमसे बात करने के लिए हमारे सहयोगी अक्षय हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर दक्षिण भारत में BJP का सफर कैसे तय होगा। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि लगातार जो है उत्तर भारत में BJP का एक तरीके से कह दें कब्जा है, लेकिन वहीं दक्षिण भारत की बात करें तो वहां पे पूरी तरीके से BJP साफ हो चुकी है और एक भी राज्य ऐसा नहीं है जहां पे BJP की सरकार है। करीब बात करें दक्षिण भारत की तो पांच से छह राज्य आते हैं जहां पे लोकसभा की एक सौ तीस इकतीस जो है लोकसभा सीटें हैं। तो ऐसे में कैसे देख रहे हैं आप, क्या कैसे जो BJP है दक्षिण भारत का सफर तय करेगी?
देखिए, मुझे लगता है कि अब आपने जिस तरह सवाल किया कि तय करेगी, तो भविष्य की बात और भविष्य अब BJP का दक्षिण भारत में शिवराज सिंह चौहान के कंधों पर है। जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान को साल 2003 में भारतीय जनता पार्टी ने पहली बार मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया था, इसके बाद यहाँ भारतीय जनता पार्टी ने 2008 के मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव, इसके बाद 2013 के विधानसभा चुनाव और 2018 के विधानसभा चुनाव मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान के चेहरों पर ही लड़े थे, जिसमें पार्टी को 2008 और 2013 में जीत मिली थी। हालांकि 2018 में पार्टी को हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन 230 विधानसभा सीटें जिस तरह से मध्य प्रदेश में आती है, तो चुनावी परिणाम जो 2018 के सामने आए थे उसमें जो कांग्रेस ने BJP से ज्यादा सीटें हासिल जरूर की थी, लेकिन कांग्रेस खुद बहुमत के आंकड़े को छू नहीं पाई थी। कांग्रेस को खुद 2018 में यहां निर्दलीय विधायकों का समर्थन लेना पड़ा था, जिसके बाद कमलनाथ एक बार फिर से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे और 15 साल बाद मध्य प्रदेश में कांग्रेस सत्ता में आई थी। लेकिन यहां पर यही मुझे लगता है समझने की चीज है, क्योंकि शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश देखिए देश का दिल कहा जाता है, भारत का दिल कहा जाता है, और निश्चित रूप से मध्य प्रदेश देश के सबसे मध्य हिस्से में आता है।
उत्तर प्रदेश के नीचे पड़ता है। अगर आप नक्शे के हिसाब से अगर आप मध्य प्रदेश को देखेंगे और दक्षिण भारत के ऊपर पड़ता है, यानी बिल्कुल मध्य हिस्से में आता है। ऐसे में मध्य प्रदेश में जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान के चेहरे पर BJP ने दो विधानसभा चुनाव जीते और तीसरे चुनावों में हार जरूर मिली, लेकिन जो पार्टी जीती थी उसके तुलना में केवल पांच सीटों का अंतर रहा था। ऐसे में शिवराज सिंह चौहान, और फिर आप ये देखिए कि साढ़े अट्ठारह साल करीब शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। इसके बाद भी जिस तरह से हालिया विधानसभा चुनावों में पार्टी ने दो सौ तीस विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़के एक सौ तिरसठ सीटों पर जीत हासिल की, उसमें केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे का कमाल नहीं रहा, यहां पर शिवराज सिंह चौहान के नाम और उनके काम ने भी बड़ी भूमिका निभाई। लगातार यहां पर जिक्र रहा लाडली बहना योजना का, लगातार यहां पर शिवराज सिंह चौहान की सरकार के द्वारा चलाई गई योजनाओं का जिक्र रहा, जिन्होंने सत्ता दिलाने में BJP को मध्य प्रदेश में बड़ी यहां पर भूमिका निभाई है। ऐसे में उन शिवराज सिंह चौहान को अब दक्षिण भारत की जिम्मेदारी दी गई है। देखिए, आप इस बात को नहीं नकार सकते कि शिवराज सिंह चौहान को 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए दक्षिण भारत की उन पांच से छह राज्यों की जिम्मेदारी भारतीय जनता पार्टी के आला कमान ने दी है, जिन पांच से छह राज्यों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम और उनका काम और उनका चेहरा भी नहीं साध पाए। लगातार जिक्र रहा यहां पर कि हिंदी पट्टी के जिन तीन राज्यों को इस दफा भारतीय जनता पार्टी ने जीता है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम, काम और चेहरे पर जीता है। लेकिन यही नाम, काम और चेहरा मध्य भारत के नीचे अगर आप चलेंगे दक्षिण भारत में तो वहां ये इतना कारगर साबित होता नजर नहीं आया। इसलिए शिवराज सिंह चौहान को बड़ी जिम्मेदारी मिली है। ऐसे में अगर आप मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान का प्रदर्शन और उसके बाद वहां पर परिणाम देखेंगे तो उससे लगता है कि BJP शिवराज सिंह चौहान के जरिए मध्य भारत के बाद अब दक्षिण भारत में कमल खिला सकती है।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं शिवराज सिंह चौहान को दक्षिण भारत की जिम्मेदारी जरूर दी गई है। हालांकि वो सीएम मध्य प्रदेश के नहीं बने, यही वो कारण है कि अब दक्षिण भारत में लोकसभा चुनाव में जो है उनको एक बड़ी जिम्मेदारी देने की BJP तैयारी कर रही है। लेकिन मेरा आपसे एक अगला सवाल रहेगा कि किस तरीके से उत्तर भारत में खासतौर पर BJP जो है एक जाति और धर्म का जो एजेंडा चलाती है और खासतौर पर उसका अच्छा प्रभाव भी पड़ता है, निश्चित रूप से उसका फायदा भी मिला है। लेकिन दक्षिण भारत की वहीं बात करें तो केरला में बात करें या कर्नाटक में बात करें, जिस तरीके से हिजाब को लेकर विवाद हुआ, मीट को नॉनवेज है उसको लेकर विवाद हुआ, ये तमाम तरह की बातें बढ़ी। वहीं तमिलनाडु जैसे तेलंगाना, ये तमाम वो राज्य हैं जहां पे एक तरीके से कह दें कि BJP का जो साफ सुथरा हो चुका है, तो क्या वहां पे ये एजेंडा काम आएगा लोकसभा चुनाव में या नहीं?
देखिए, जिस तरह से आपने यहाँ पर जिक्र किया धर्म और जाति, तो देखिए यहाँ पर BJP नेताओं के बयान ले लीजिए, BJP आला कमान के बयान ले लीजिए, तो आप ये चीज़ तो नहीं पाएंगे कि BJP जातियों में यहाँ बांटती नजर आ रही है, चाहे यहाँ पर कोई भी धर्म हो। और रही बात आपकी BJP के मुख्य एजेंडे हिंदुत्व की, तो मुझे लगता है यहाँ पर BJP का आधार ही वो रहा है और आप इस बात को नहीं नकार सकते। जिस तरह से बाबरी विध्वंस के बाद तत्कालीन पीवी नरसिम्हा राव सरकार ने BJP की चार राज्यों की सरकारों को पूरी तरह से बर्खास्त कर दिया था, जिसमें सबसे ज्यादा चर्चा उस समय के तत्कालीन मुख्यमंत्री यूपी के कल्याण सिंह की यूपी सरकार रही थी और उनके जरा, उनके राज में यूपी में उस समय BJP की सरकार थी, कल्याण सिंह मुख्यमंत्री के तौर पर नेतृत्व कर रहे थे। न केवल यूपी सरकार को बल्कि उस समय की कांग्रेस सरकार ने पीवी नरसिम्हा राव उस वक्त प्रधानमंत्री थे, उन्होंने हिमाचल प्रदेश, गुजरात और राजस्थान से भी यहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकारों को निष्कासित कर दिया था। इसीलिए जिस यहाँ हिंदुत्व की बात की जाती है, BJP के कोर एजेंडे की बात की जाती है, ये बात बिल्कुल नकारी नहीं जा सकती कि इसी एजेंडे के चलते BJP आज केंद्र की सत्ता में है और इसी एजेंडे के चलते BJP ने अपनी चार राज्यों की सरकारें गंवाई हैं। और आजकल हम देखने को साफ तौर पर हमें देखने को मिलता है कि एक राज्य सरकार बचाने में पार्टियां जी जान लगा देती है। तो सोचिए कि BJP ने उसने उसी मुद्दे के लिए चार राज्य की सरकारें गंवाई भी हैं। तो इस बात को नहीं नकारा जा सकता कि BJP का प्रमुख मुद्दा यहाँ पर हिंदुत्व ही है और इसी के चलते पार्टी यहाँ सत्ता में भी आई और पार्टी के लिए इस मुद्दे ने भी काम किया है, इस बात भी को नहीं नकारा जा सकता। इसके अलावा आपने जिस तरह जिक्र किया कि क्या ये मुद्दा 2024 के लोकसभा चुनावों में दक्षिण भारत में काम करेगा या नहीं, देखिए जब BJP का मुख्य एजेंडा यहाँ पर हिंदुत्व ही है और अगर ये मुख्य एजेंडा अब तक दक्षिण भारत में काम नहीं करा तो सवाल यहाँ पर यह बनता है कि इकतीस, एक सौ इकतीस लोकसभा सीटों में इकतीस लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी दक्षिण भारत में कैसे जीत गए। तो देखिए इस बात में भी कोई दोहराई नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी का जो कोर एजेंडा है, कोर मुद्दा है हिंदुत्व का, वो 2024 में यहाँ दक्षिण भारत में भी काम करने वाला है। इस बात का अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि तमिलनाडु के यहाँ पर अलग पलट भी बात करें कर्नाटक की, तो कर्नाटक में इस साल BJP को हार का सामना जरूर करना पड़ा, लेकिन कर्नाटक में जब सत्ता में भारतीय जनता पार्टी आई थी वो भी अपने प्रमुख मुद्दे हिंदुत्व के चलते ही आई थी। इसीलिए जब 2019 के लोकसभा चुनावों में दक्षिण भारत में 31 लोकसभा सीटें जीतने में भारतीय जनता पार्टी अपने प्रमुख हिंदुत्व के मुद्दे के आधार पर कामयाब रही थी, तो 2024 में भी BJP इससे ज्यादा करने की क्षमता यहां पर रखती है।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं BJP एक बड़ी पार्टी है और लोकसभा चुनाव में जो है जिस तरीके से उत्तर भारत में उसका एक वर्चस्व है, कहीं ना कहीं दक्षिण भारत में भी अब उसको एक साधने का प्रयास कर रही है BJP. हालांकि दक्षिण भारत में BJP की मुश्किलें कहीं ना कहीं बढ़ती हुई नजर आ रही है। मैं आपसे आखिरी सवाल पूछना चाहूंगा, क्या वाकई में दक्षिण भारत BJP के लिए एक बहुत बड़ा चुनौती है?
देखिए सिराज, यहाँ पर बहुत बड़ी चुनौती तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि आपने जिस तरह से यहाँ पर आंकड़े भी हमारे तमाम दर्शकों के सामने पेश किए, 131 लोकसभा सीटें दक्षिण भारत में आती है, जिसमें से 31 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी 2019 के लोकसभा चुनावों में जीतने में कामयाब भी रही थी। और इसमें एक और चीज़ मैं यहाँ पर अगर एड ऑन करना चाहूँ तो वह निकल के आएगी कि यहाँ पर देश के पूर्व प्रधानमंत्री एच सी देवेगौड़ा की पार्टी जेडीएस भी अब इंडी एनडीए में शामिल हो चुकी है। अब जब एनडीए में यहाँ पर जेडीएस एच सी देवेगौड़ा की पार्टी शामिल हो चुकी है तो इसके बाद एनडीए गठबंधन BJP को यहाँ पर बहुत ही फायदा मुझे लगता है 2024 में मिलने वाला है। और 31 लोकसभा सीटें जो पार्टी ने 19 में जीती थी वे 50 और उसके पार होने की भी संभावना यहाँ पर काफी है।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं अब जिस तरीके से जो है एनडीए का जो है अब सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा दक्षिण भारत में, खास तौर पर बात करें तो BJP की यह चुनौती है, कहीं ना कहीं अब उसको साधने में BJP कामयाब रही है। वैसे में बात करें जो उनका एजेंडा है BJP का, वो भी कहीं ना कहीं अच्छा खासा कर्नाटक जैसे राज्य में प्रभाव दिखाते नजर आएगा। फिलहाल ये थी रिपोर्ट जो है BJP को लेकर लोकसभा चुनाव में कैसे जो है दक्षिण भारत में BJP के लिए चुनौती है। आगे की खबरों के लिए आप देखते रहे next9political byte. धन्यवाद।